नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की T20I सीरीज का पहला मुकाबला Jaipur में खेला गया और उस मुकाबले को टीम इंडिया ने बेहद रोमांचक मुकाबले में पाँच विकेटों से अपने नाम कर लिया। एक समय ये मैच टीम इंडिया काफ़ी आसानी से जीतते हुए नजर आ रही थी, लेकिन अंतिम ओवरों में न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने दमदार वापसी की और आखिरी ओवर में टीम इंडिया को दस रन बनाने थे। पहले वेंकटेश अय्यर और उसके बाद ऋषभ पंत ने चौथी गेंद पर एक जोरदार चौका लगाकर टीम इंडिया को पाँच विकेटों से पहले T20I में जीत दिला दी और इसी के साथ ही सीरीज में टीम इंडिया एक शून्य से आगे हो गई है। इस वीडियो में हम आपको टीम इंडिया के उन पाँच हीरोज से मिलवाएंगे जिनकी बदौलत टीम इंडिया ने ये शानदार जीत हासिल की। मैच के पहले हीरो रहे Suryakumar Yadav. Suryakumar Yadav ने इस मैच में चालीस गेंदों पर बासठ रनों की हैरतअंगेज पारी खेली, जिसमें छह चौके और तीन छक्के लगाए। Suryakumar Yadav जब तक बल्लेबाजी कर रहे थे, लग रहा था टीम इंडिया सोलहवें या सत्रहवें ओवर में ही मैच जीत जाएगी, लेकिन उनके विकेट गिर जाने के बाद टीम इंडिया संकट में आ गई थी। मैच के दूसरे हीरो रहे Rohit Sharma. पहले विकेट के लिए रोहित और राहुल ने दमदार शुरुआत दी थी और दोनों ने पहले विकेट के लिए पचास रन जोड़े थे, लेकिन राहुल के आउट हो जाने के बाद रोहित ने छत्तीस गेंदों पर अड़तालीस रनों की पारी खेली, जिसमें पांच चौके और दो छक्के लगाए। मैच के तीसरे हीरो रहे तेज गेंदबाज Bhuvneshwar Kumar. लंबे समय से आउट ऑफ फॉर्म चल रहे Bhuvneshwar Kumar ने इस मैच में दमदार वापसी की और चार ओवर में चौबीस रन देकर दो महत्वपूर्ण विकेट निकाले। उन्होंने डेरल मिचेल के रूप में अपना पहला विकेट तो पहले ही ओवर में हासिल कर लिया था और उसके बाद दूसरा विकेट भी हासिल किया। मैच के चौथे हीरो रहे रविचंद्रन Ashwin. जी हाँ, रविचंद्रन Ashwin ने इस मैच में चार ओवर में तेईस रन देकर दो बड़े विकेट हासिल किए। मार्क चैपमैन जो सेट होकर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे, Ashwin ने उन्हें क्लीन बोल्ड किया और उसके बाद ग्लेन फिलिप्स को भी उसी ओवर में एलबीडब्ल्यू आउट कर न्यूजीलैंड की टीम को दो तगड़े झटके दिए थे, जिससे न्यूजीलैंड की टीम पिछड़ गई थी। मैच के पांचवें और अंतिम हीरो रहे KL Rahul. जी हाँ, KL Rahul ने इस मैच में टीम इंडिया को अच्छी शुरुआत दिलाने में बड़ी भूमिका निभाई। उन्होंने चौदह गेंदों पर केवल पंद्रह रन की ही पारी खेली, जिसमें एक चौका और एक छक्का लगाया, लेकिन Rohit Sharma के साथ मिलकर टीम इंडिया को पावर प्ले के दौरान अच्छी शुरुआत की पूरी तैयारी कर दी थी। रोहित और राहुल ने पहले विकेट के लिए पचास रन जोड़े, जिससे टीम इंडिया को एक मजबूत शुरुआत मिल गई थी। आपको बता दें, अब टीम इंडिया सीरीज में एक शून्य से आगे हो गई है। सीरीज का दूसरा T20I मैच उन्नीस नवंबर को रांची में खेला जाएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।